बढ़ाई देता हूँ, साथियों, पोस्टल स्टैम का एक कार्य हम सभी जानते हैं, उन्हें लिफाफे पर लगाना, उनकी मदद से अपने पत्र और संदेश या जरूरी कागज भेजना, लेकिन पोस्टल स्टैम एक और महत्वकुन भूमी का निभाते हैं, पोस्टल स्टैम विचारों, इतिहास और एतिहासिक अवसरों को अगली पीडी तक पहुँचाने का एक माध्यम भी होते हैं, जब आप किसी डाग टिकेट को जारी करते हैं, और जब कोई इसे किसी को भेजता है, तो वो सिर्फ पत्र या सामान नहीं भेजता, वो सहद रूप से इतिहास के किसी अउंस को भी किसी दूसरे तक महचा देता है, ये टिकेट सिर्फ कागज का टुकड़ा नहीं है, ये टिकेट सिर्फ कोई आर्ट वर्क नहीं है, ये इतिहास की किताबों, कलाकृतियों के रूपों और एतियासिक थलों का सबसे छोटा रूप भी होते हैं, हम ये भी कह सकते हैं, कि एक प्रकार से बड़े बड़े ग्रंत का, बड़ी बड़ी सोच का एक मिनियेचर फ़र्म होता है, आज जो ये स्मारक डाक टिकेट जारी किये गए हैं, उनसे हमारी युवा पीड़ी को भी बहुत कोच जानने, सिखने को मिलेगा, मैं अभी देख रहा था, इन टकटों में राम मंदिर का भव्य चित्रा है, कलात्मक अभिव्यक्ति के जडिये राम भक्ति की भावना है, और मंगल भवन अमंगल हारी इस लोग प्रिये चौपाई के माद्यम से राके मंगल की कामना है, इन में सूर्य मुश्री राम के प्रतीक सूर्य की छवी है, जो देश में नए प्रकास का संदेश भी देता है, इन में पुन्य नदी सर्यू का चित्र भी है, जो राम के आशिरवाद से देश को सदय गतिमान रहने का संकेत करती है, मंदीर के आंत्रिक वास्तु के संदेश को बड़ी बारी किसे इन डाग टिकिटो पर प्रिंट किया गया है, मुझे बताया गया है, कि एक प्रकार से पंच तत्व की हमारी जो फिलोसौफी है, इसका एक मिनेज रूप प्रभु राम के माध्यम से दर्शाया गया है, इस काम में डाग विभाग को राम जन्व भुमी तिर्थक्षेत्र ट्रस्ट के साथ साथ संतों का भी मारदर्शन मिला है, मैं उन संतों को भी इस योगदान के लिए प्रणाम करता हूँ, साथियों, भगवान स्री राम, माता स्रीता और रामायन की बातें, समय, समाज, जाती, धर्म और छेत्र की सिमाओं से परे हर एक व्यक्ति से जुड़ी है, सबसे मुश्किल कालखण में भी त्याग, एकता, और साहस दिखाने वाली रामायन, अनेक मुश्किलों में भी प्रेम की जीत सिखाने वाली रामायन, पूरी मानवता को खुद से जोड़ती है, यही कारण है कि रामायन पूरे विश्व में आकर्शन का केंद्र रही है, दुनिया के विविन देशों, विविन संस्कृतियों में रामायन को लेकर एक उत्सा रहा है, आज जिन पुस्तकों का लोकारपन हो रहा है, वो इनी भावनाओं का प्रतिवीम है कि कैसे पूरे विश्व में भगवान राम, माता, सीता और रामायन को बहुत गवरव से देखा जाता है, आज की पीडी के युवाओं के लिए ये देखना बहुत रुचिकर होगा कि कैसे विविन देश स्री राम पर आधारी पोस्टल स्टैंप्स जाली करते रहे हैं, आमेरिका, आस्ट्रेलिया, कमबोडिया, कनड़ा, चेक रिपबलिक, फीजी, इंडोनेशिया, स्रिलंका, न्यूजिलेंड, थाइलेंड, गयाना, सिंगापूर, ऐसे कितने ही देशों ने, भगवान राम के जीवन प्रसंगों पर बहुत सम्मान के साथ, आत्मियता के साथ, सथाओर, तृपल थी, ट्रिपल ने.